खट्टी डकारों से मुंह का स्वाद हो रहा खराब, अपनाएं ये नुस्खे। कई बार खराब पाचन क्रिया की वजह से इंसान को खट्टी डकार आने लगती है। ऐसे में अपच के कारण एसिडिक जूस फूड पाइप से बार बार मुंह में आने लगता है। इसे ही खट्टी डकार कहते हैं। अगर आप इस समस्या से बचना चाहते हैं तो आइए हम आपको कुछ बहुत ही बेहतरीन घरेलू नुस्खों के बारे में बताते हैं। अजवाइन। अजवाइन हमारे पाचन तंत्र के लिए बहुत ही अच्छी साबित होती है। अजवाइन शरीर में एंटासिड की तरह काम करती है और खाना पचाने में मदद करती है। इसे खाकर एसिडिटी को कम और डाइजेस्टिव हार्मोन को बढ़ाया जा सकता है। अजवाइन को भूनकर खाने से खट्टी डकार में राहत मिल सकती है। सौंफ। खट्टी डकार की समस्या में आप एक चम्मच सौंफ का सेवन कर सकते हैं। इससे डकार बंद हो जाएगी और पेट में एसिडिटी भी कम होगी। इसके साथ ही सौंफ मुंह के स्वाद को भी अच्छा कर देगा और आपका मूड अच्छा हो जाएगा। अदरक। अदरक में जिंजरोल पाया जाता है जो एसिडिटी को कम करता है और फूड पाइप से एसिडिक जूस को कम करता है। अदरक पेट के पीएच को बैलेंस करता है और तेजी से खाना पचाने में मदद करता है। इसी वजह से अदरक खट्टी डकार के इलाज के लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। इलायची। इलायची पेट से जुड़ी और उल्टी आदि समस्याओं में बहुत ही फायदेमंद होती है। यह एसिडिटी को कम करती है और डाइजेस्टिव जूस को बढ़ाती है। इलायची से पेट की समस्याएं ही नहीं बल्कि पाचन तंत्र अच्छी तरह काम करता है। यह खाती डकार के लिए भी अच्छी होती है। पुदीना। गैस और सीने में जलन जैसी समस्याओं में अक्सर लोग पुदीना या मिंट की गोलियां खाते हैं। ये एंटासिड की तरह काम करता है। ऐसे में खट्टी डकार की समस्या होने पर पुदीने की पत्तियों को धोकर मुंह में रखें और धीरे धीरे चबाएं। इन घरेलू नुस्खों की मदद से आप खट्टी डकारों से राहत पा सकते हैं।